हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आगामी लगभग सभी भर्ती परीक्षाएं जिसमें हिंदी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सारे एग्जाम्स के लिए सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करेंगे इस वीडियो को। क्वेश्चन है, जब कर्ता पहली क्रिया को समाप्त करके तुरंत दूसरी क्रिया प्रारंभ कर देता है, तब पहली क्रिया क्या कहलाती है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया। जब कर्ता पहली क्रिया को समाप्त करके तुरंत दूसरी क्रिया प्रारंभ कर देता है तो पहली क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहा जाता है। अगर इस क्रिया की पहचान की अगर बात कर लें तो उस वाक्य में कर अथवा करके लगा रहता है। प्रेरणार्थक क्रिया की अगर बात कर लें तो जब कर्ता कोई कार्य खुद ना करके किसी अन्य से कोई कार्य करवाता है तो वहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया होती है। अगला क्वेश्चन, राम धीरे धीरे चलता है, इस वाक्य में धीरे धीरे क्या है? तो इस वाक्य में धीरे धीरे क्रिया विशेषण है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। यानी कि चलना क्या है, क्रिया है, और इस क्रिया की क्या विशेषता है, धीरे धीरे चल रहा है। तो ये धीरे धीरे क्या चलने की विशेषता बता रहा है। तो यहाँ पर जो क्रिया की विशेषता बताता है उसे क्रिया विशेषण कहते हैं, और क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन, छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? छंद का सर्वप्रथम उल्लेख ये ऋग्वेद में मिलता है, ऑप्शन ये राइट हो जाएगा। सामवेद ये संगीत का वेद कहा जाता है। गद्य और पद्य दोनों में यजुर्वेद की रचना हुई है। जादू टोने का वेद ये अथर्ववेद को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? समास कुल छह प्रकार के होते हैं, और कौन से समास में दोनों पद प्रधान होते हैं तो वो द्वंद्व समास होता है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। द्वंद्व समास की अगर बात कर लें, द्वंद्व समास की अगर बात कर लें तो दिन रात, माता पिता, अच्छा इसका समासी विग्रह अगर करेंगे तो दिन और रात, माता और पिता, इस प्रकार इसका समासी विग्रह होगा, और इसमें दोनों पद प्रधान होकर निकल रहे हैं तो वहाँ पर द्वंद्व समास होगा। अगला क्वेश्चन, कवितावली रचना है। कवितावली ये रचना गोस्वामी तुलसीदास जी की है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। कवितावली के साथ साथ अगर और बात कर लें तो गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका, रामाज्ञा प्रश्नावली, ये सभी रचनाएं तुलसीदास जी की ही हैं। मलिक मोहम्मद जायसी जी की अगर बात करें तो इनकी रचनाओं में पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, ये रचनाएं मलिक मोहम्मद जायसी जी की हैं। अगला क्वेश्चन, समास के पद होते हैं। इसमें पूछा जा रहा है समास के कुल कितने पद होते हैं, तो समास के कुल दो पद होते हैं, पूर्व पद और उत्तर पद। इस प्रकार ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। संज्ञा पांच प्रकार की होती है, कारक आठ प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन, इत्यादि का सही संधि विच्छेद है। इत्यादि का संधि विच्छेद इति धन आदि होता है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। संधि की अगर इसमें बात कर ली जाए तो इसमें यण संधि है, जो कि स्वर संधि के अंतर्गत आता है। स्वर संधि पांच प्रकार की होती हैं, जिसमें वृद्धि संधि, दीर्घ संधि, यण संधि, गुण संधि और अयादि संधि। ये स्वर संधि के पांच प्रकार होते हैं और संधि कुल तीन प्रकार की होती है, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। अगला क्वेश्चन, प्रतिदिन में कौन सा समास है? बात करें प्रतिदिन की तो इसमें अव्ययीभाव समास हो जाएगा। ऑप्शन डी राइट है। जब किसी शब्द में अव्यय या उपसर्ग लगा होता है तो वहां पर अव्ययीभाव समास होता है। अगला क्वेश्चन, जिसे भुलाया ना जा सके के लिए एक शब्द है, जिसे भुलाया ना जा सके उसके लिए एक शब्द अविस्मृति होता है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मुदित महीपति मंदिर आए, सेवक सचिव सुमंत बुलाए, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इस पंक्ति में अलंकार की अगर बात की जाए तो इसमें अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। ऑप्शन डी राइट है। जब किसी पंक्ति में वर्ण की आवृत्ति बार बार हो, जैसे यहाँ पर माँ वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। अच्छा, एक ही शब्द आए और उसके कई अर्थ निकले तो वहाँ पर श्लेष अलंकार होता है। अगला क्वेश्चन, वा वर्ण का उच्चारण स्थान होगा। वा वर्ण के उच्चारण स्थान की बात करें तो दंतोष्ठ होगा। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। छोटी, बड़ी और चा वर्ग के जितने भी वर्ण होते हैं उन सभी का उच्चारण स्थान तालु होता है। का वर्ग के जितने भी वर्ण होते हैं उन सभी का उच्चारण स्थान कंठ होता है। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी रचना केशवदास की नहीं है? कौन सी रचना केशवदास की नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट होगा, प्रेम प्रलाप। प्रेम प्रलाप ये केशवदास जी की रचना नहीं है, जबकि रसिक प्रिया, विज्ञान गीता, रामचंद्रिका ये तीनों रचनाएं केशवदास जी की ही हैं। अगला क्वेश्चन, किस छंद का प्रथम और अंतिम शब्द एक सा होता है? तो ये कुंडलियां छंद का प्रथम और अंतिम शब्द एक सा होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट होगा, कुंडलियां। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।